जय श्री कृष्णा, राधे राधे। आज हम रमा एकादशी की संपूर्ण व्रत कथा सुनेंगे। आप सभी को कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की रमा एकादशी की ढेरों शुभकामनाएं। एक बार धर्मराज युधिष्ठिर भगवान श्री कृष्ण से पूछने लगे कि हे भगवान, अब आप मुझे कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी का महात्म्य सुनाइए। इस एकादशी का क्या नाम है और इस एकादशी को करने से कौन सा फल मिलता है? तब भगवान श्री कृष्ण युधिष्ठिर से बोले कि हे राज राजेश्वर, कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी का नाम रमा एकादशी है। इस एकादशी को करने से मनुष्य के सारे पाप नष्ट हो जाते हैं। हे राजन, इस संबंध में मैं तुम्हें एक पौराणिक कथा सुनाता हूँ, तुम ध्यान से सुनो। प्राचीन काल में मुचुकुंद नाम का एक राजा राज्य करता था। उस राजा का इंद्र, वरुण, कुबेर, विभीषण जैसे मित्र थे। वह राजा सत्यवक्ता और विष्णु भक्त था। उस राजा के चंद्रभागा नाम की एक लड़की थी। राजा ने अपनी लड़की का विवाह राजा चंद्रसेन के पुत्र शोभन के साथ कर दिया। एक समय जब वह अपने मायके में आई हुई थी तो एकादशी तिथि आने वाली थी। चंद्रभागा सोचने लगी कि एकादशी तिथि आने वाली है, परंतु मेरे पति अत्यंत ही कमजोर हैं, इसलिए इनसे एकादशी का उपवास नहीं हो पाएगा, परंतु मेरे पिता की आज्ञा बड़ी ही कठिन है। जब दशमी तिथि आई तो राजा ने अपने राज्य में ढिंडोरा पिटवा दिया कि कल एकादशी है, कोई भी एकादशी के दिन अन्न जल ग्रहण नहीं करेगा। शोभन ने अपने ससुर की मुनादी को सुना तो वह अपनी पत्नी के पास आया और पूछने लगा कि हे प्रिय, हे प्रिय, तुम मुझे कोई उपाय बताओ। यदि मैं एकादशी का उपवास करूंगा तो अवश्य मृत्यु को प्राप्त हो जाऊंगा। इस पर चंद्रभागा अपने पति से बोली कि हे प्राणनाथ, हे स्वामी, मेरे पिता के राज्य में एकादशी के दिन कोई भी भोजन नहीं करता। यहाँ तक कि हाथी, घोड़ा, ऊंट, पशु, पक्षी कोई भी तृण, अन्न, जल ग्रहण नहीं करते। फिर मनुष्य कैसे भोजन कर सकते हैं? यदि आप एकादशी का उपवास नहीं कर सकते, भोजन करना चाहते हैं, तो आपको यहाँ से जाना होगा, क्योंकि यदि आप यहाँ इस स्थान पर रहेंगे तो आपको एकादशी का उपवास करना ही पड़ेगा। यह सुनकर शोभन बोला कि हे प्रिय, आपका कहना बिल्कुल उत्तम है। अब मैं एकादशी का उपवास अवश्य करूंगा, फिर मेरे भाग्य में जो भी लिखा है वह तो होकर ही रहेगा। ऐसा विचार करके शोभन ने एकादशी का उपवास करा। उस दिन उसने अन्न जल ग्रहण नहीं किया। उस दिन बहुत तेज उसे बुखार था।
पूरा दिन उसने भूखे प्यासे रहकर बड़ी मुश्किल से बिताया। जब सूर्य अस्त हो गया तो सभी रात्रि जागरण में लग गए। शोभन भी वहां बैठ गया, परंतु उसे असहनीय पीड़ा हो रही थी। वह उस दुख को बर्दाश्त नहीं कर पा रहा था। बड़ी मुश्किल से वह जागरण में बैठा रहा और विष्णु भगवान की स्तुति में मन लगाने लगा। दूसरे दिन प्रातः होने से पहले ही शोभन इस संसार से चल बसा। जब राजा को पता चला कि उसके जवाई की मृत्यु हो गई तो राजा को और चंद्रभागा को बहुत दुख हुआ। राजा ने अपने जवाई की अंतिम क्रिया विधि विधान से संपन्न करवाई। चंद्रभागा अपने पति की आज्ञा अनुसार अग्नि में अपने पति के साथ सती नहीं हुई। अब चंद्रभागा अपने पिता के घर ही रहने लगी। रमा एकादशी के व्रत के प्रभाव से शोभन को मंदराचल पर्वत पर धन धान्य से युक्त तथा शत्रुओं से रहित एक उत्तम नगर प्राप्त हुआ, जिसमें सोने चांदी के खंभे थे, हीरे मोती से जड़े सिंहासन थे, स्वर्गलोक की अप्सराएं थी, खूब नौकर चाकर हाथी घोड़े ऊंट थे। अब शोभन वहां बड़े ऐशो आराम से रहने लगा। एक समय मुचुकुंद नगर में रहने वाला एक सोम शर्मा नाम का ब्राह्मण तीर्थ यात्रा करते हुए उधर से निकला। घूमते घूमते ब्राह्मण मंदराचल पर्वत पर पहुंचा। ब्राह्मण ने वहां राजा के जमाई को देखा। राजा के जमाई को देखकर ब्राह्मण को महान आश्चर्य हुआ। ब्राह्मण राजा के जमाई के पास गया। ब्राह्मण को आता हुआ देखकर राजकुमार शोभन उठकर खड़ा हुआ और ब्राह्मण का आतिथ्य सत्कार किया और अपने ससुर और अपनी स्त्री चंद्रभागा की कुशल सेम पूछने लगा। सोम शर्मा ब्राह्मण बोला कि हे महाराज, हमारे राजा कुशल से हैं और आपकी पत्नी चंद्रभागा भी कुशल है। अब आप मुझे अपने बारे में बताइए कि आप यहाँ इतने ऐश्वर्य से युक्त इस सुंदर नगरी में कैसे रह रहे हैं। मुझे बड़ा आश्चर्य हो रहा है। यह सब आपको, यह इतना विचित्र और सुंदर नगर आपको किस व्रत के प्रभाव से प्राप्त हुआ? तो शोभन बोला कि हे ब्राह्मण देव, यह सब मुझे कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की रमा एकादशी के व्रत के प्रभाव से मिला है। इसी से मुझे यह अनुपम नगर प्राप्त हुआ है, परंतु यह अध्रुव है। इस पर ब्राह्मण बोला कि हे राजन, यह अध्रुव क्यों है? इसे ध्रुव कैसे बनाया जा सकता है? तुम मुझे बताओ, मैं तुम्हारी अवश्य मदद करूंगा। हे राजन, मैं सत्य कहता हूँ, मैं तुम्हारे कथना अनुसार ही सभी कार्य करूंगा, आप इसे किंचित भी झूठ न समझे। शोभन बोला कि हे ब्राह्मण देव, मैंने बड़ी ही श्रद्धा और भक्ति भाव से कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की रमा एकादशी का व्रत किया। उस व्रत के प्रभाव से मुझे ये नगर प्राप्त हुआ। हे ब्राह्मण देव, अगर तुम इस सारे वृतांत को मुचुकुंद की पुत्री चंद्रभागा अर्थात मेरी पत्नी से कहोगे तो वो इसको ध्रुव बना देगी। ब्राह्मण ने कहा कि हे महाराज, मैं आपको वचन देता हूँ, मैं चंद्रभागा को यह सारा वृतांत जाकर बताऊंगा। ब्राह्मण उसी समय अपने नगर में आया और राजा के महल में गया और चंद्रभागा को सारा वृतांत कह सुनाया। इस पर राजकन्या चंद्रभागा ब्राह्मण से बोली कि हे ब्राह्मण देव, आप तुरंत मुझे उस नगर में ले चलिए। मैं अपने पति से मिलना चाहती हूँ, मैं उन्हें देखना चाहती हूँ। मैं अपने व्रत के प्रभाव को उन्हें दूंगी और मैं उनके नगर को ध्रुव बना दूंगी। चंद्रभागा के वचनों को सुनकर सोम शर्मा ब्राह्मण उसको मंदराचल पर्वत के पास वामदेव के आश्रम में लेकर के गया। वामदेव ने उनकी कथा को सुना। उन्होंने चंद्रभागा को मंत्रों से अभिषेक किया। चंद्रभागा उनके मंत्रों और व्रत के प्रभाव से दिव्य देह धारण करके अपने पति के पास चली गई। शोभन ने अपनी स्त्री को देखा तो प्रसन्नतापूर्वक उसे वाम अंग पर बैठा लिया। चंद्रभागा अपने पति से बोली कि हे प्राणनाथ, आप मेरे पुण्य को सुनिए। जब मैं अपने पिता के घर में आठ साल की थी तभी से मैं एकादशी का उपवास कर रही हूँ। उन्हीं व्रतों के प्रभाव से मैं आपके इस नगर को ध्रुव बना दूंगी। चंद्रभागा ने उसी समय अपने एकादशी के व्रत का पुण्य अपने पति को दे दिया और उस नगर को ध्रुव बना दिया। चंद्रभागा भी दिव्य देह धारण करके दिव्य आभूषणों से सुसज्जित होकर अपने पति के साथ आनंद पूर्वक रहने लगी। शोभन भी अपनी पत्नी के साथ आनंद से सुख से रहने लगा। भगवान कृष्ण युधिष्ठिर से आगे बोले कि हे राजन, ये मैंने तुम्हें रमा एकादशी के महात्म्य को सुनाया। जो कोई भी मनुष्य रमा एकादशी के व्रत को करता है उनके समस्त ब्रह्म हत्या जैसे पाप छूट जाते हैं। जो मनुष्य रमा एकादशी के महात्म्य को भी सुन लेते हैं तो वे भी इस संसार के समस्त सुखों को भोग करने के बाद विष्णु लोक को ही पाते हैं, इसमें कोई संदेह नहीं है। एक बार एक राजा थे, उनका नाम अम्बरीश था। वे भगवान विष्णु के परम भक्त थे। एक बार की बात है, हमेशा की तरह उन्होंने एकादशी का उपवास रखा। दूसरे दिन पारण के दिन उन्होंने स्वयं अपने हाथ से रसोई में चावल बनाए। राजा अम्बरीश बड़े ही प्रतापी राजा थे।
उनके खूब नौकर चाकर, हाथी घोड़े, चतुर्गनी सेना थी और वैभव, धन, रत्नों, सोने चांदी, हीरे मोती के कुबेर के समान धन था। लेकिन इतना होते हुए भी वे स्वयं भगवान की सेवा में भोग बनाते, स्वयं ही मंदिर में झाड़ू बुहारी करते, भगवान का श्रृंगार प्रतिदिन फूलों से, हीरे मोती और स्वर्ण आभूषणों से करते थे। तब द्वादशी के दिन हमेशा की तरह दुर्वासा मुनि उनके यहाँ भोजन करने के लिए आने वाले थे, लेकिन उन्हें आने में देर हो गई, पारण का समय निकल रहा था। तो राजा अम्बरीश ने शालिग्राम भगवान के चरणामृत में तुलसी दल डाल कर पी लिया। उसके बाद जब दुर्वासा मुनि अपने अट्ठासी हजार शिष्यों के साथ राजा अम्बरीश के महल में भोजन करने पहुंचे तो उन्हें ज्ञात हो गया कि राजा अम्बरीश ने उन्हें भोजन कराए बिना पहले ही पारण कर लिया। दुर्वासा मुनि यह जानकर क्रोधित हो गए। तो दुर्वासा मुनि राजा अम्बरीश से बोले कि अरे राजन, तुमने मुझे भोजन पर बुलाया और मेरे भोजन करने से पहले ही तुमने पारण करके मुझे अपमानित किया है। तो क्रोध के मारे दुर्वासा मुनि ने अपनी जटा को धरती पर इतने जोर से पटका कि उसमें से एक राक्षसी पैदा हुई। उस राक्षसी का नाम कृत्या था। उस कृत्या राक्षसी ने दुर्वासा मुनि से पूछा कि हे देव, बताइए मेरे लिए क्या आज्ञा है। दुर्वासा मुनि ने कृत्या राक्षसी से कहा कि जाओ तुम उस दुष्ट राजा अम्बरीश के प्राण हर लो। राक्षसी राजा अम्बरीश को मारने पहुंची, लेकिन उस राजा अम्बरीश की रक्षा हमेशा विष्णु भगवान का सुदर्शन चक्र करते थे। तब उस सुदर्शन चक्र ने पहले कृत्या की गर्दन काटी, फिर दुर्वासा मुनि और उनके शिष्यों को मारने के लिए दौड़े। तभी अट्ठासी हजार शिष्य सुदर्शन चक्र से जान बचाकर दसों दिशाओं में भाग गए। फिर सुदर्शन चक्र दुर्वासा मुनि के पीछे पड़ गया। दुर्वासा मुनि सुदर्शन चक्र को देखकर डर गए और वहां से अंतर्ध्यान हो गए और जान बचाकर दुर्वासा मुनि शंकर भगवान के पास कैलाश पर पहुंचे और उन्हें पूरी सच्चाई बताई। तो शंकर भगवान बोले कि आपने मेरे भगवान से पंगा लिया है, मैं आपकी कोई मदद नहीं कर सकता। तब दुर्वासा मुनि ब्रह्मा जी के पास मदद मांगने पहुंचे। ब्रह्मा जी ने कहा कि हे मुनिवर, आपकी मदद तो अब स्वयं नारायण ही करेंगे। उसके बाद दुर्वासा मुनि भगवान विष्णु के पास विष्णुलोक में पहुंचे और उन्हें पूरी बात बताई और सुदर्शन चक्र से जान बचाने की गुहार लगाने लगे। तब विष्णु भगवान दुर्वासा मुनि से बोले कि हे मुनिवर, अगर आपने मुझे कुछ कहा होता तो शायद मैं आपको माफ भी कर देता, लेकिन आपने मेरे भक्त को कष्ट पहुंचाया है।
अब मैं आपकी कोई मदद नहीं कर सकता, क्योंकि मुझे मेरे भक्त सबसे अधिक प्रिय हैं। तुमने मेरे ऐसे भक्त को कष्ट पहुंचाया है जो मुझे प्रसन्न करने के लिए कुछ भी करने को तैयार रहता है। तब दुर्वासा मुनि विष्णु भगवान से पूछने लगे कि हे ईश्वर, अब उस सुदर्शन चक्र से मुझे कौन बचा सकता है? तो भगवान विष्णु बोले कि अब मेरे सुदर्शन चक्र को खुद मेरा भक्त अम्बरीश ही रोक सकता है। उसी समय दुर्वासा मुनि पुनः वापस राजा अम्बरीश के पास उनके महल में गए और उनके चरणों में बैठकर प्रणाम करने लगे। यह देखकर राजा अम्बरीश दुर्वासा मुनि से बोले कि हे मुनिवर, आप मेरे चरणों में पड़कर मुझे क्यों पाप का दोषी बना रहे हैं? तब दुर्वासा मुनि राजा अम्बरीश से बोले कि हे राजन, अब आप ही सुदर्शन चक्र को मेरी तरफ आने से और मेरी गर्दन कटने से रोक सकते हैं। तभी सुदर्शन चक्र वहां पहुंच गया। तब राजा अम्बरीश ने सुदर्शन चक्र की स्तुति करी और हाथ जोड़कर विनती करने लगा कि हे विष्णु भगवान के धारण करने वाले सुदर्शन चक्र, आप कृपया अपना क्रोध शांत कीजिए और दुर्वासा मुनि को माफ कर दीजिए। उसी समय सुदर्शन चक्र शांत हो गया और पुनः स्वर्गलोक में चला गया। भगवान के भक्त की रक्षा स्वयं भगवान करते हैं। जो भी भगवान के भक्त को कष्ट पहुंचाते हैं उसे भगवान कभी माफ नहीं करते। इसलिए भगवत भक्तों की सेवा सुसेवा करनी चाहिए, उन्हें कभी दुख नहीं पहुंचाना चाहिए। जो कोई भी भगवत भक्तों की सेवा करता है, उन्हें खुश करता है, तो उससे भगवान भी खुश होते हैं। आइए अब हम एकादशी की एक नई कहानी सुनते हैं। एक बार बहुत छोटा सा गांव था। उस गांव में एक बुढ़िया माई अपने इकलौते बेटा बहू के साथ रहती थी। बुढ़िया का बेटा परदेश कमाने जाता था। वह छह महीने बाहर रहता था और छह महीने घर रहता था। दोनों सासू बहू माँ बेटी की तरह रहती थी। उनमें कभी कोई लड़ाई झगड़ा काम के लिए नहीं होता था। उनके पड़ोसियों को भी यह देखकर आश्चर्य होता था कि सासू बहू माँ बेटी की तरह रहती है, कभी इनमें लड़ाइयाँ ही नहीं होती। जब भी दलना, खांडना, पीसना, गेहूं दाल साफ करना होता तो दोनों मिलकर काम करती थी। तब एक बार की बात है, सास ने बहू से पूछा कि बहू, आज तुमने भोजन क्यों नहीं किया? तो बहू ने कहा कि सासू माँ, मैं कार्तिक मास का स्नान और व्रत कर रही हूँ। मैं एक महीने तक तारों की छांव में उठकर स्नान करूंगी, पीपल पथवारी सींचूंगी, तुलसा जी को सींचूंगी, तुलसा जी में दिया बाती करूंगी, कार्तिक मास की कथा कहानियों को सुनूंगी और संध्या के समय तारों की छांव में भोजन करूंगी। तो सास ने पूछा कि बहू, कार्तिक मास का स्नान और व्रत करने से क्या फल मिलता है? तो बहू बोली कि सासू माँ, बहुत पुण्य फल मिलता है, घर में अन्न के भंडार भरते हैं, पति की उम्र लंबी होती है, अटल सुहाग मिलता है, निसंतानों को संतान सुख मिलता है।
बुजुर्गों को बैकुंठ का वासा मिलता है। जिस भी मनोकामना के लिए कार्तिक मास का स्नान किया जाता है, वही मनोकामना पूरी होती है। तो सास बोली कि बहू मेरी तो उम्र हो गई, लेकिन तू कार्तिक स्नान का व्रत जरूर कर। जब भी तू कथा कहानी सुने तो मुझे सुना दिया कर। अब बहू पूरे कार्तिक मास में सुबह तारों की छांव में उठकर स्नान करती, सूर्य नारायण भगवान को अर्घ्य देती, पीपल पथवारी सींचती, तुलसा जी को सींचती, दियाबाती करती और कार्तिक मास के महात्म्य और कथा कहानियों को अपनी सास को सुनाती और शाम को तारों की छांव में व्रत खोल लेती। तब एक दिन बुढ़िया माई पड़ोस में गई। तब पड़ोस की औरतों ने बुढ़िया माई के कान भर दिए और बोली कि अरे बहन, तेरी बहू न जाने क्या टोने टोटके करती है। भरी दोपहरी में पीपल पतवारी सींचती है, परिक्रमा करती है, पेड़ों को गले से लगाती है, बड़ के पत्तों के गहने बनाकर के पहनती है। बहन, हमने तो कभी यह रीति रिवाज न देखा न सुना। बहन, तेरी बहू तो काला जादू करती है। उस दिन बुढ़िया पड़ोसन की सिखाई सीख में आ गई। घर आते ही बुढ़िया अपनी बहू से लड़ाई झगड़ा करने लगी कि अरे करम जली, जब से तू इस घर में आई है घर की लक्ष्मी ही चली गई है। तेरे तो पग फेरे ही अशुभ हैं। जब से तू मेरे घर में आई है अन्न की कमी आ गई है। हमसे अन्न देवता रुष्ट हो गए हैं। न जाने तू क्या टोने टोटके करती फिरती है, तू तो कलंकनी है। तब बहू रोने लगी और सास से बोली कि सासू माँ, अगर मेरे इस घर में आने से लक्ष्मी जी चली गई है तो अब मैं ही लक्ष्मी जी लेकर आऊंगी। अब आप मुझे बताइए कि मुझे लक्ष्मी जी कहाँ मिलेगी। तो सासू माँ बोली कि लक्ष्मी जी तो बीच समुद्र में शेषनाग की शैया पर सोते हुए नारायण के पांव दबाती रहती है। तो बहू बोली कि सासू माँ, मैं लक्ष्मी जी को लेने जा रही हूँ। अब मैं घर तभी वापस आऊंगी जब मुझे लक्ष्मी जी मिल जाएगी और मैं लक्ष्मी जी को लेकर ही घर आऊंगी, नहीं तो मैं घर ही नहीं आऊंगी, वहीं पर मैं अपने प्राण त्याग दूंगी। जब सास बहू का झगड़ा पड़ोसियों और गांव वालों ने सुना तो सभी कहने लगे कि आज सास बहू को क्या हो गया, यह तो हमेशा माँ बेटी की तरह बड़े प्रेम से रहती थी। सभी गांव वाले तरह तरह की बातें करने लगे। उधर बहू सासू माँ से आशीर्वाद लेकर घर से माता लक्ष्मी को लाने के लिए निकल पड़ी। चलते चलते वह गांव से घने वन में पहुंच गई। तब वन में उसे एक गाय मिली। गाय ने बहू से कहा कि बहन, तू कहाँ से आई है और आगे कहाँ जा रही है? बहू बोली कि हे गाय माता, मैं तो करमजली हूँ, कलंकिनी हूँ। मेरी वजह से लक्ष्मी जी मेरे घर से चली गई है। अन्य देवता हमारे से रुष्ट हो गए हैं, ऐसा मेरी सास ने मुझसे कहा।
हे गाय माता, मैं लक्ष्मी जी को लेने जा रही हूँ। तो गाय माता बोली कि बहन, अगर तुम्हें माता लक्ष्मी मिल जाए तो क्या तुम मेरे दुख का निवारण पूछ लोगी? तो बहू गाय माता से बोली कि हे गाय माता, आप अपना दुख बताइए, मुझे कौन सा बोझा उठाना पड़ेगा? एक क्या, तुम जितना पूछने को कहोगी मैं उतना माता लक्ष्मी से पूछ लूंगी। तब गाय माता बोली कि बहन, मेरे बच्चे होते हैं लेकिन होते ही मर जाते हैं। मैंने ऐसा क्या पाप किया जिसकी मुझे यह सजा मिल रही है? बहू ने गाय माता को आश्वासन दिया कि अगर मुझे माता लक्ष्मी मिली तो मैं आपके दुख का निवारण जरूर पूछ लूंगी। उसके बाद बहू वहां से आगे चल दी। चलते चलते उसे मार्ग में एक घोड़ी मिली। घोड़ी के गले में चक्की का पाट बंधा हुआ था। घोड़ी ने भी बहू से अपना सारा दुख माता लक्ष्मी से पूछने को कहा और कहा कि अगर माता लक्ष्मी मिल जाए तो मेरे दुख का निवारण पूछना। तब बहू ने घोड़ी को भी भरोसा दिलाया और वह वहां से भी आगे चल दी। आगे जाने पर उसे एक बुजुर्ग व्यक्ति मिला जो कोढ़ से पीड़ित था, हाथ पैरों से अपाहिज था। वह वृद्ध व्यक्ति बहू से बोला कि बेटी, तुम कौन हो, कहाँ से आई हो, आगे कहाँ जा रही हो? तो बहू ने बुजुर्ग व्यक्ति से कहा कि बाबा, मैं माता लक्ष्मी को लेने जा रही हूँ। और फिर उसकी सास ने उसे जो जो कहा वह सारा बताया। तो बुजुर्ग व्यक्ति बोला कि बेटी, अगर माता लक्ष्मी मिल जाए तो तुम मेरे दुख का निवारण भी पूछ लेना। बेटी, मैं कोढ़ से पीड़ित हूँ, हाथ पैरों से अपाहिज हूँ। मैंने ऐसे क्या कर्म किया जिसकी मुझे यह सजा मिल रही है? तो बहू ने कहा कि बाबा, जरूर पूछ लूंगी। उसके बाद बहू को आगे जाने पर आम का पेड़ मिला। बहू थोड़ी देर के लिए आम के पेड़ की छाया में सुस्ताने लगी। यह देखकर आम का पेड़ बहुत खुश हुआ और वह बहू से पूछने लगा कि बेटी, तुम कौन हो, कहाँ से आई हो और आगे कहाँ जा रही हो? बेटी, मेरे पेड़ की छाया में कोई भी राहगीर बैठना पसंद नहीं करता, कोई मेरे पेड़ के आम भी नहीं खाता, क्योंकि मेरे पेड़ के आम बड़े ही कड़वे और कसेले हैं। तब बहू ने आम के पेड़ को भी पूरी बात बताई। तब आम के पेड़ ने भी बहू से कहा कि बेटी, अगर तुम्हें लक्ष्मी माता मिले तो क्या तुम मेरे दुख का निवारण पूछ लोगी? तो बहू ने आम के पेड़ से कहा कि जरूर पूछ लूंगी, मुझे कौन सा बोझा उठाना पड़ेगा। उसके बाद बहू वहां से भी आगे चल दी।
आगे उसे एक पीपल का पेड़ मिला। पीपल के पेड़ ने बहू से पूछा कि बेटी तुम कौन हो, कहाँ से आई हो और आगे कहाँ जा रही हो? बहू ने पीपल के पेड़ को भी पूरी बात बताई। तो पीपल का पेड़ बहू से बोला कि बेटी तुम्हें क्या पता कि लक्ष्मी जी कहाँ मिलेगी? तो बहू बोली कि हे पीपल देवता, मेरी सास ने कहा था कि माता लक्ष्मी बीच समुंदर में शेषनाग की शैया पर लेटे हुए विष्णु भगवान के पैर दबाती रहती है। तो पीपल देवता बोला कि बेटी आगे तो घना जंगल है, उस जंगल में खूंखार जंगली जानवर रहते हैं, वे तुझे खा जाएंगे, आगे मत जा। लेकिन बहू बोली कि हे पीपल देवता, मेरी सास ने कहा था कि घने जंगल के बाद समुंदर आएगा, आज चाहे मुझे शेर मिले या भालू, सांप मिले या अजगर, आज मैं तो माता लक्ष्मी को घर लेकर ही जाऊंगी। इस तरह बहू फिर से आगे चल दी। कई दिनों से भूखी प्यासी बहू बेहोश होकर गिर पड़ी। तब बैकुंठ में माता लक्ष्मी नारायण से बोली कि हे देव, यह हमारी पक्की भक्त है, इसके दुख तो दूर करने ही पड़ेंगे। तो विष्णु भगवान बोले कि हे प्रिय, इसके जैसे मेरे बहुत भक्त हैं, हम किस किस के दुख दूर करते रहेंगे। माता लक्ष्मी बोली कि हे प्रभु, यह कई दिनों से भूखी प्यासी है, इसने पूरे कार्तिक मास में स्नान और व्रत किया, पीपल पतवारी सींची, तुलसा जी को सींचा, दिया बाती करा, सूर्य नारायण भगवान को अर्घ्य दिया, तारों की छांव में स्नान किया और शाम को तारों की छांव में ही इसने व्रत खोला। इसे तो फल देना ही चाहिए। अगर आज इसे कुछ हो गया, जंगली जानवर पशु खा गए, तो इसकी मृत्यु का पाप तो हमारे ही सिर लगेगा। तब भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी ने एक साधु और साध्वी का वेश बनाया और जहाँ बहू बेहोश पड़ी थी वहां पहुंच गए। बहू के ऊपर अमृत के छींटे दिए कि तभी बहू को होश आ गया। वह आंखें मलते हुए उठकर खड़ी हो गई। तब साधु और साध्वी रूप में भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी ने बहू से पूछा कि बेटी तुम कौन हो, कहाँ से आई हो, इस घने जंगल में क्या कर रही हो? तो बहू ने पूरी सच्चाई बताई। तब साधु और साध्वी ने बहू से कहा कि बेटी तुम कैसे पहचानोगी कि भगवान कैसे होते हैं? क्या आज से पहले तुमने कभी भगवान को देखा था? तो बहू बोली कि मैं जरूर पहचान लूंगी, क्योंकि मेरी सास ने कहा था कि माता लक्ष्मी भी समुंदर में नारायण के पैर दबाती रहती है। साधु और साध्वी वेश में भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी बहू के सच्चे वचन सुनकर खुश हो गए और मन ही मन मुस्कुराने लगे। तभी उन्होंने बहू को साक्षात दर्शन दिए। बहू उनके चरणों में गिर पड़ी। माता लक्ष्मी ने कहा कि बेटी तुम वापस अपने घर जाओ, तुम्हारा घर सुंदर महल में बदल जाएगा, घर में अन्न धन के भंडार भर जाएंगे और तुम्हारी सास सोने के पलने में तुम्हें झूला झूलती हुई मिलेगी।
बेटी, तुम्हारे दो सुंदर पुत्र होंगे और तुम्हें कार्तिक मास का फल जरूर मिलेगा। तुमने पूरे कार्तिक मास में स्नान किया, पीपल पतवारी सींची, तुलसा जी को सींचा, दिया बाती करी और तारों की छांव में ही तुमने व्रत खोला, तुम्हें इसका फल जरूर मिलेगा। बेटी, अब तुम कार्तिक मास के व्रत का उद्यापन जरूर कर देना, क्योंकि व्रत का संपूर्ण फल पाने के लिए कार्तिक मास के व्रत का उद्यापन जरूर करना चाहिए। बेटी, अब तुम्हें कभी भी दरिद्रता का मुख नहीं देखना पड़ेगा। अब तुम वापस घर जाओ। तब बहू ने रास्ते में मिले सभी के दुखों का निवारण पूछा। तब भगवान नारायण बोले कि बेटी, वह गाय पूर्व जन्म में एक गुजरी थी, उसने कभी अपने पोते पोतियों को पीने के लिए दूध नहीं दिया, उसे इसी का शाप लगा है। बेटी, तू मेरी चरण धूलि उसके पेट और मस्तक पर लगा देना, जिससे उस गाय के बच्चे जीवित रहने लगेंगे। फिर भगवान ने घोड़ी के दुख का निवारण बताया कि यह घोड़ी भी अपने पूर्व जन्म के कर्मों को भोग रही है। पूर्व जन्म में यह घोड़ी एक महिला थी, उसके पास आटा पीसने की चक्की थी, लेकिन इसने गांव में किसी को भी उस चक्की पर दलना, खाड़ना, पीसना नहीं दिया। नहीं अपनी देवरानी, जिठानी और सास को भी चक्की पर आटा पीसने देती थी। इसीलिए इस जन्म में यह घोड़ी बनी और इसके गले में चक्की का पाट बंधा है। बेटी, तू घोड़ी के गले में से चक्की का पाट खोल देना, वह भी दोष मुक्त हो जाएगा। फिर नारायण भगवान ने बुजुर्ग व्यक्ति का दोष बताया कि पूर्व जन्म में यह एक ब्राह्मण था। ब्राह्मण होने पर भी इसने न तो कभी भजन कीर्तन किया, नहीं कभी मंत्रों का जाप किया, नहीं कभी अपने मुख से राम का नाम लिया, नहीं कभी इसने माला जपी, न कभी मंदिर गया और नहीं कभी भगवान के आगे घी का दीपक ही जलाया। बेटी, तू उस बुजुर्ग के कान में राम राम बोल देना, उसका कोढ़ दूर हो जाएगा और वह अपने दोष से छूट जाएगा। उसके बाद भगवान नारायण ने आम के वृक्ष के दोष बताए कि इसने कभी एक आम भी बच्चे को खाने को नहीं दिया, इसीलिए इसके पेड़ के सभी आम कसेले और कड़वे हैं। बेटी, तू उस पेड़ का एक आम खा लेना, वह भी दोष मुक्त हो जाएगा। उसके बाद बहू ने भगवान नारायण और माता लक्ष्मी को प्रणाम किया और चरण धूलि लेकर जैसे ही उठकर खड़ी हुई तो भगवान नारायण और माता लक्ष्मी अंतर्ध्यान हो चुके थे। उसके बाद बहू घर की ओर चल दी। बहू ने रास्ते में मिले सभी के दुखों का निवारण करती गई। सभी ने उसे ढेरों आशीर्वाद दिए। दूधो नहाओ, पूतो फलो, लाखों में बैठो, करोड़ों में उठो, पीला खाओ, पीला पहनो, तुम्हारा सुहाग अटल अमर रहे। तुम सात सात पुत्रों की माँ बनो, तुम्हारा वंश खूब फले फूले। सभी ने बहू को ढेरों आशीर्वाद दिए। अंत में जब बहू ने गाय के दुख का निवारण किया तो गाय माता ने भी बहू को ढेरों आशीर्वाद दिए। तो बहू ने झट से पल्ले में गांठ बांध ली।
उसके बाद बहू घर आ गई तो उसने देखा कि उसके दो कमरों के टूटे फूटे मकान की जगह सुंदर महल नुमा मकान खड़ा था। घर में जगह जगह के अन्न के ढेर पड़े थे। उसकी सासू माँ सोने के झूले में झूला झूल रही थी। बहू ने सासू माँ के पैर छुए। सासू ने बहू को गले से लगा लिया। तब बहू अपनी सासू माँ से बोली कि सासू माँ, आप सच कहती थी, मैं ही करम जली हूँ और कलंकनी हूँ। मेरे जाने के बाद आपके घर में सब ठीक हो गया और लक्ष्मी जी भी आ गई। सासू माँ, अब आप इस घर में आराम से रहिए, मैं ही चली जाती हूँ, क्योंकि अगर मैं इस घर में रहूंगी तो आपकी लक्ष्मी जी आपको वापस छोड़कर चली जाएगी, अन्य देवता आपसे रुष्ट हो जाएंगे। तो सास बहू से बोली कि अरे बहू, यह सब कुछ तो तेरे कार्तिक मास के स्नान का फल है। कार्तिक मास में सूर्य नारायण भगवान को सींचने, पीपल पतवारी की पूजा करने, तुलसी जी को सींचने, दियाबाती करने और कार्तिक मास में तारा भोजन करने का हमें फल मिला है। यह सब तो तेरे सत का प्रताप है। यह सब ठाट बात तुझसे ही है और तेरे से ही रहेंगे। तब फिर से दोनों सासू बहू खुशी खुशी माँ बेटी की तरह रहने लगी। तब एक दिन परदेश से बेटा खूब सारा धन कमाकर घर लौट आया। घर के ठाट बाट देख कर बेटा अपनी माँ और पत्नी से बोला कि जब मैं घर छोड़कर गया था तो हमारा टूटा फूटा दो कमरों का मकान था, अब ये सुंदर महल नुमा कैसे हो गया? घर में इतना धन दौलत कहाँ से आया? कहीं तुम दोनों ने कोई गलत काम तो शुरू नहीं कर दिया? कहीं तुम दोनों चोरी चकारी लूट खसोट का काम तो नहीं करती हो? तो माँ बोली कि बेटा, यह सब कुछ तो तेरी पत्नी के कार्तिक मास के स्नान और पीपल पथवारी तुलसी जी को सींचने का फल मिला है। कार्तिक मास में तारा भोजन करने के फल के प्रताप से हुआ है। तब बेटे ने कहा कि माँ, अगले साल जब दोबारा कार्तिक का महीना आएगा तो मैं अपनी पत्नी के साथ जोड़े से कार्तिक मास का स्नान करूंगा और तारा भोजन व्रत करूंगा। तो माँ ने कहा कि बेटा, तू ही क्या, मैं भी अगले साल कार्तिक मास का स्नान और व्रत करूंगी। इस तरह जब दोबारा कार्तिक मास का महीना आया तो बहू के साथ सास और पति ने भी कार्तिक मास का स्नान किया, सूर्य नारायण भगवान को अर्घ्य दिया, तुलसा जी को सींचा, पीपल पतवारी सींची, दिया बाती करी और कार्तिक मास में तारा भोजन व्रत किया। उसके कुछ महीनों के बाद बहू को गर्भ ठहर गया और नौवें महीने में उसे पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई और वे सभी इस जीवन के सुखों को भोग कर मरने के बाद वैकुंठ को प्राप्त हुए। एकादशी की कहानी। एक बार एक राजा के दो बेटियां थीं। छोटी बेटी हर एकादशी का उपवास करती थी। घर बाहर सब जगह छोटी बेटी की बहुत बड़ाई होती थी। बड़ी बेटी अपनी छोटी बहन से ईर्ष्या करती थी। एक बार एक पड़ोसी राजा का लड़का राजा की दोनों बेटियों को विवाह के लिए देखने आया, लेकिन उसे छोटी बेटी पसंद आ गई।
राजा ने छोटी बेटी की शादी की तारीख उसके साथ पक्की कर दी। यह देखकर अब तो बड़ी बहन अपनी छोटी बहन से और भी ज़्यादा चिढ़ने लगी। वह इतनी ज़्यादा अपनी बहन से चिढ़ने लगी कि वह अब उसे मारने के नए नए उपाय ढूँढने लगी। तब एक बार उसने एक मटके में जहरीला सांप रखकर छोटी बहन के कमरे में रखवा दिया, लेकिन एकादशी माता की कृपा से वह जहरीला सांप सोने के हार में बदल गया। फिर एक दिन छोटी बहन को पनघट पर ले जाकर पीछे से कुएँ में धक्का दे दिया, लेकिन ग्यारस माता ने उसे वहाँ भी बचा लिया। बड़ी बहन हैरान परेशान हो गई कि यह तो किसी भी तरह से नहीं मर रही। तब एक दिन बड़ी बहन अपनी छोटी बहन से बोली कि मेरी प्यारी बहना, भगवान ने हम सब की मृत्यु किसी न किसी तरह तो लिखी ही है। क्या तुम्हें मालूम है कि तुम किस तरह से मरोगी? छोटी बहन बड़ी ही सीधी और सरल स्वभाव की थी। तो वह बोली कि दीदी, मेरी मृत्यु मेरे पालतू तोते के गले में जो हार है उसमें अटकी हुई है। अगर कोई मेरे तोते को मारकर उस हार को खुद गले में पहन ले तो मैं मूर्छित हो जाऊँगी, लेकिन अगर उस हार को वापस उतार कर अलमारी में रख दे तो मैं जीवित हो जाऊँगी। बड़ी बहन को पूरी सच्चाई बताने के बाद छोटी बहन को कुछ गलत अंदेशा होने का डर लग रहा था, तो वह उस रात्रि को अपने माता-पिता के कक्ष में गई और उनसे कहने लगी कि माँ बाबूजी, अगर मुझे कुछ हो जाए तो आप मुझे जलाना मत। आप मुझे हमारे पुराने हवेली में कुएँ के पास झोपड़ी बनाकर के खाट पर सुला देना। राजा रानी बोले कि बेटी, तुम ऐसी बातें क्यों कर रही हो? तीन दिन बाद तो तुम्हारी शादी है। छोटी बहन अपने माँ बाबूजी से बोली कि माँ बाबूजी, समय किसने देखा है? ऐसा कहकर वह अपने कक्ष में आकर सो गई। इस तरह समय बीतने लगा। शादी वाला दिन भी आ गया। बड़ी बहन छोटी बहन के पालतू तोते को ढूंढ रही थी, लेकिन उसे वह कहीं नहीं मिला कि तभी दरवाजे पर बारात आ गई। वरमाला का कार्यक्रम शुरू हो गया। फेरों की रस्म होने वाली थी। उधर बड़ी बहन को तोता मिल गया। उसने उस तोते को मार दिया। तब तक साढ़े तीन फेरे पूरे हो गए थे। उधर बड़ी बहन तोते के गले में से हार लेकर खुद पहन लिया। तभी छोटी बहन मूर्छित होकर गिर पड़ी। उधर बड़ी बहन ने जैसे ही तोते को मारकर उसके गले में पड़े हुए हार को खुद पहना तो उधर फेरों में छोटी बहन मूर्छित होकर गिर पड़ी। उधर फेरों में बाराती और घराती सभी डर गए कि राजकुमारी को क्या हो गया, क्यों मूर्छित होकर गिर पड़ी। तब राजा रानी ने वेद हकीम को बुलवाया। छोटी रानी को अंदर कक्ष में लिटाया गया। वेद हकीम छोटी रानी की नब्ज को देखने लगा। अच्छी तरह से देखने के बाद वेद हकीम राजा रानी से बोला कि हे महाराज, राजकुमारी जी न मरी है न जीवित है। मैंने तो ऐसा पहली बार देखा है। मैंने अपने जीवन में ऐसा केस पहले कभी नहीं देखा। तब राजा रानी कुछ सोचकर वेद हकीम से बोले कि अरे ओ वेद, बाहर जाकर तू सबसे कहना कि राजकुमारी अभी बेहोश है, थोड़ी देर में होश आ जाएगा। अगर तूने ऐसा नहीं कहा तो मैं तुझे फांसी पर चढ़ा दूंगा। वेद बेचारा कहता नहीं तो क्या करता। राजा रानी की आज्ञा सिर माथे होती है। वेद बेचारा कक्ष से बाहर आया तो सभी लोगों ने वेद हकीम से पूछा कि छोटी राजकुमारी को क्या हुआ। वेद हकीम झूठ बोलते हुए सबसे कहने लगा कि राजकुमारी जी को होश आ गया है, अभी थोड़ी देर में वे वापस आ जाएंगी। कमजोरी के कारण वे बेहोश हो गई थी। यह सुनकर दूल्हे सहित दूल्हे के परिवार वाले घराती भराती सभी को थोड़ा धैर्य मिला। तभी बड़ी बेटी दुल्हन की पोशाक पहनकर अपने माँ बाबूजी के पास आई और बोली कि माँ बाबूजी, छोटी बहन के मरने का मुझे दुख हुआ, उससे ज़्यादा दुख मुझे इस बात का हो रहा है कि अब आपकी इज्जत खराब हो जाएगी, लोग आपके बारे में क्या-क्या बोलेंगे। पिताजी, मैं आपकी इज्जत को बचाना चाहती हूँ, आप मुझे छोटी बहन की जगह फेरों में बैठा दीजिए, सब ठीक हो जाएगा, आपकी इज्जत भी रह जाएगी। राजा रानी को बड़ी बेटी का सुझाव ठीक लगा। उन्होंने छोटी बेटी के कपड़े बड़ी बेटी को पहनवाए और उसे घूंघट निकाल करके छोटी बेटी के स्थान पर फेरों में ले जाकर के बैठा दिया। तभी राजकुमार बोला कि यह मेरी पत्नी नहीं, मेरी पत्नी जब बोलती है तो उसके मुंह से फूल झड़ते हैं और जब वह चलती है तो कक्कू के पगलिया बनते हैं। लेकिन सभी ने समझा बुझा दिया। बड़ी बहन से बचे हुए साढ़े तीन फेरे पूरे करवा दिए। जब बड़ी राजकुमारी ससुराल में आई तो राजकुमार उससे बात भी नहीं करता था, नहीं उसने उसके साथ सुहागरात मनाई। समय बीतने लगा। राजकुमार उसके हाथ से न पानी पीता था, न ही उसका बनाया हुआ भोजन खाता था। एक रात्रि को राजकुमार ने मन ही मन सोचा कि मैं पता करके रहूंगा कि मेरी पत्नी के साथ क्या हुआ। एक दिन राजकुमार दुखी मन से घोड़े पर बैठकर जा रहा था कि तभी अचानक घोड़ा वहीं जाकर रुका जहां राजकुमारी की अधमरी लाश पड़ी थी। राजकुमार ने मन ही मन सोचा कि घोड़े का यहाँ रुकना कोई तो वजह है, पता करना होगा। तब राजकुमार घोड़े से उतरा, पुराने से दिखने वाली हवेली में गया। वहां एक चौकीदार था। राजकुमार ने पूछा कि यह महल किसका है? तो चौकीदार ने बताया कि यह आपके सास ससुर का महल है। वहां कुएं के पास खाट पर कौन सो रहा है? चौकीदार ने कहा कि यह राजा की छोटी बेटी है जो शादी वाले दिन अधमरी हो गई थी।
तब राजकुमार ने चौकीदार से कहा कि अरे यह तो मेरी पहली पत्नी है, इसके साथ मैंने साढ़े तीन फेरे लिए थे। तब राजकुमार ने चौकीदार से कहा कि तुम किसी से मत कहना कि मैं यहाँ आया था, मैं तुम्हें मुंह मांगा इनाम दूंगा। उसके बाद राजकुमार ने अपने गले में से नौ लड़का सोने का हार उतारकर चौकीदार को मुंह बंद रखने के लिए दे दिया। चौकीदार को धन का लालच आ गया। उसने सोने का हार लिया और चुपचाप बैठ गया और राजकुमार को अंदर जाने दिया। राजकुमार पुरानी हवेली में खाट के पास आया और चुपचाप अधमरी सी पड़ी हुई अपनी पहली पत्नी को देखने लगा। तभी अर्धरात्रि में छोटी राजकुमारी उठकर खड़ी हो गई। उसने अपने पास अपने पति को बैठे देखा तो वह खूब रोई। राजकुमार ने छोटी रानी से पूछा कि हे रानी, विवाह वाले दिन तुम्हें क्या हुआ था? तुम क्यों मूर्छित होकर गिर पड़ी थी? तुम्हारे पिता ने मेरी शादी तुम्हारी बड़ी बहन से क्यों करवा दी, जबकि मैंने अब तक तुम्हारी बड़ी बहन को पत्नी के रूप में स्वीकार तक नहीं किया है? तुम मुझे पूरी बात बताओ। तुम मुझे यह भी बताओ कि तुम पूरे दिन मूर्छित पड़ी थी और रात्रि में तुम जीवित कैसे हो गई, इसका क्या राज है, यह भी बताओ। तब राजकुमारी अपने पति को तोते वाली बात और हार वाली बात बताई और साथ ही यह भी बताया कि यह बात मैंने अपनी बड़ी बहन को उसके द्वारा पूछने पर उसे बताई थी और यह भी बताया कि बड़ी बहन को पूरी सच्चाई बताने के बाद मेरे मन में खटका हुआ था कि कुछ मेरे साथ गलत होने वाला है, इसीलिए मैंने अपने माता पिता को कहा था कि अगर मुझे कुछ हो जाए तो आप मुझे जलाना मत, पुरानी हवेली में कुएं के पास झोपड़ी बनाकर खाट पर सुला देना। मेरी बड़ी बहन ने मुझे कई बार मारने की कोशिश करी, लेकिन ग्यारस माता ने मुझे हर बार बचा लिया। यह सब कुछ मेरी बड़ी बहन का किया धरा है। उसी ने मेरे तोते को मारा और उसके गले में से जो हार था वह पहन लिया। हार मेरी बड़ी बहन दिन में तो पहनती है और रात को खोल कर रख देती है, इसीलिए दिन में तो मैं मूर्छित रहती हूँ और रात को जीवित हो जाती हूँ। अगर वह हार मुझे वापस मिल जाए तो मैं हमेशा हमेशा के लिए जीवित हो जाऊंगी। राजकुमार का यह सुनते ही माथा ठनका। उसने सिर्फ इतना कहा कि कोई बहन भी ऐसा कर सकती है। अब राजकुमार छोटी राजकुमारी के साथ दिन बिताने लगा। उधर बड़ी रानी ने दासियों को भेजकर पता लगवाना चाहा कि जाओ पता करके आओ कि आजकल राजकुमार पूरे पूरे दिन और पूरी पूरी रात्रि कहाँ रहते हैं। दास दासियों ने राजकुमार को सब जगह ढूंढा, लेकिन राजकुमार उन्हें कहीं नहीं मिला।
उधर छोटी रानी को गर्भ ठहर गया। एक दिन छोटी रानी ने राजकुमार से कहा कि मुझे बेटा हो या बेटी, परंतु रात में ही होना चाहिए, क्योंकि दिन में तो मैं मूर्छित पड़ी रहती हूँ। राजकुमार ने कहा कि हे राजकुमारी, तुम चिंता मत करो, मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूंगा। तब एक दिन राजकुमार को किसी काम से महल में जाना पड़ा। उधर छोटी रानी को प्रसव पीड़ा शुरू हो गई। वो ग्यारस माता को याद करने लगी कि तभी ग्यारस माता वहां प्रकट हो गई और छोटी राजकुमारी का प्रसव करवा दिया। उसे एक बहुत सुंदर पुत्र पैदा हुआ। सुबह होने से पहले राजकुमार वापस छोटी राजकुमारी के पास पहुंच गया। तब राजकुमार ने भी ग्यारस माता के दर्शन किए। ग्यारस माता राजकुमार से बोली कि यह मेरी परम भक्त है, जब भी यह मुझे याद करती है मैं इसके पास प्रकट हो जाती हूँ। हे राजकुमार, जब तुम्हारा पुत्र पाँच साल का हो जाए तो तुम अपनी बड़ी रानी का हार लाकर अपनी पत्नी को पहना देना। तब तक मैं किसी न किसी रूप में इसकी रक्षा करती रहूंगी। ऐसा कहकर ग्यारस माता अंतर्ध्यान हो गई। तब दिन बीतने लगे। छोटे कुंवर पांच बरस के हो गए। तब एक दिन राजकुमार अपने छोटे कुंवर से बोले कि बेटा युवराज, तुम यहीं अपनी माँ के पास रहना, मैं शहर से काम निपटा कर के आता हूँ। तब उस दिन राजकुमार को पुरानी हवेली में से निकलते हुए रानी के दास दासियों ने देख लिया। उन्होंने जाकर इसकी शिकायत बड़ी रानी से कर दी। बड़ी रानी ने बच्चे को उठवा लिया और उसके दो टुकड़े करवा दिए। एक टुकड़ा चक्की के नीचे रख दिया और दूसरा टुकड़ा खुद के पलंग के नीचे छिपा दिया। जब राजकुमार शहर से वापस लौट कर आया और अपने कुंवर को नहीं पाया तो उसने ग्यारस माता से विनती करी। तब ग्यारस माता ने एक भिखारिन का वेश बनाया और बड़ी रानी के महल में भिक्षा मांगने पहुंच गई। तब बड़ी रानी ने दास दासियों के साथ भिक्षा भिजवा दी, लेकिन भिखारिन रूप में ग्यारस माता ने भिक्षा लेने से इनकार कर दिया और बोली कि मैं नौकरों से भिक्षा नहीं लेती, अगर तुम्हारी रानी खुद मुझे भिक्षा देने आएगी तो ही मैं भिक्षा लूंगी। नौकरों ने जाकर बड़ी रानी को पूरी बात बताई तो बड़ी रानी बोली कि ठहरो, मैं भिक्षा देकर आती हूँ। जैसे ही बड़ी रानी भिक्षा लेकर बाहर आई तो ग्यारस माता बिल्ली का वेश बनाकर बड़ी रानी के कक्ष में गई। कुंवर के दोनों टुकड़ों को उठाकर अंतर्ध्यान हो गई। दोनों टुकड़ों को जोड़कर उसमें प्राण फूंक दिए। उसके बाद ग्यारस माता राजकुमार से बोली कि अब समय आ गया है, तुम कुंवर को लेकर महल में जाओ और बड़ी रानी से हार लेकर आओ और अपनी पत्नी को पहना दो। राजकुमार कुंवर को लेकर महल में आया और अपनी बड़ी रानी से बोला, हे रानी, यह बच्चा मैंने गोद लिया है, यह अब हमारे ही साथ रहेगा। अगर तुम इससे प्यार से रखोगी तो शायद मेरा मन तुम पर आ जाए और मैं तुम्हें पत्नी रूप में स्वीकार कर लूं। यह सुनकर बड़ी रानी खुश हो गई।
वो कुंवर को अच्छे से रखने लगी, खूब लाड़ प्यार करने लगी। तब एक दिन राजकुमार ने कुंवर के कान में कहा कि बेटा, तुम अपनी माँ से हार मांग लो, हम हार लेकर तुम्हारी छोटी माँ के पास चलेंगे, लेकिन यह बात तुम अपनी बड़ी माँ को मत बताना। कुंवर बड़े ही होशियार थे। तुतलाती तुतलाती भाषा में अपनी बड़ी माँ से बोले कि माँ माँ मुझे आपके गले का हार दे दो। एक बार तो बड़ी रानी ने नहीं दिया, लेकिन उसे अपने पति की बात याद आई। उन्होंने कहा था कि तुम इस बच्चे को अच्छे से रखोगी तो शायद मेरा मन तुम पर आ जाए और मैं तुम्हें पत्नी रूप में स्वीकार कर लूं। उस बात को याद करते ही बड़ी रानी ने हार खोलकर कुंवर को दे दिया। थोड़ी देर तक तो कुंवर उस हार से खेलते रहे। जैसे ही बड़ी रानी इधर उधर हुई, कुंवर उस हार को ले जाकर राजकुमार को दे दिया। राजकुमार उस हार को और कुंवर को लेकर घोड़े पर बैठकर छोटी रानी के पास पुरानी हवेली में पहुंच गए और उस हार को ले जाकर छोटी रानी को पहना दिया। हार पहनते ही छोटी रानी जीवित हो गई। राजकुमार छोटी रानी और कुंवर को लेकर पुनः वापस महल में आए। बड़ी रानी अपनी छोटी बहन और बच्चे को देखकर पूरी बात समझ गई। तब राजकुमार बड़ी रानी को लेकर अपने सास ससुर के पास गए और उन्हें पूरी बात बताई। राजा रानी को बड़ा पश्चाताप हुआ। वे कहने लगे कि शायद हमारी ही परवरिश में कोई कमी रह गई होगी, तभी हमारी दोनों बेटियों के स्वभाव में दिन रात का अंतर है। राजा रानी अपने जवाई से हाथ जोड़कर माफी मांगने लगे, लेकिन कुछ गलतियां ऐसी होती हैं जिनकी कोई माफी नहीं होती। जय हो ग्यारस माता की, जिसने पग पग पर छोटी रानी की रक्षा करी। हे ग्यारस माता, जैसे आपने पग पग पर छोटी राजकुमारी की रक्षा करी, वैसे हमारी भी करना। कहानी कहने वाले की, सुनने वाले की और हुकारा भरने वाले की। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। इस तरह आज हमने कार्तिक मास की रमा एकादशी की प्रमुख प्रमुख कहानियां सुनी। आशा करती हूँ ये आपको जरूर पसंद आएगी। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे आने वाली कथा कहानी के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।